गुजरात के राचकोट में शुक्रवार सुबह एक निजी कोविड अस्पताल में भीज्ड आग लगने से पांच मरीजों की जिन्दा चलकर मौत हो गई अन्य मरीज भी जुलस गए उन्हें दूसरे अस्पताल में भरती कराया गया है आग का घारण अभी पता नहीं चल सका ये धर्दनाग घटना राचकोट के मावडी इलाके मिस्तित शिवानन्द अस्पताल के आईसियू में हुई कोविड अस्पताल होने की वज़ा से अस्पताल के आईसियू में 11 मरीज भरती थे इन्हें मिलाकर अस्पताल में कुल 33 मरीज भरती कई मरीज आग की उची लफटों में गिर कर जुलस गए उन्हें घायल अवस्ता में दूसरे अस्पताल में भरती कराया गया है इसके अलावा अस्पताल में भरती सभी मरीजों को दूसरे अस्पताल में शिफ्ट किया आग पर काबू पाने के लिए दमकल कर्मियों को मौके पर बेजा गया जिन्होंने कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया बताया गया है कि आग की शुरुवात अस्पताल के ICU से हुई थी गुजरात के मुख्य मंद्री विजे रूपाणी ने मामले की जांच के आदेश दे दिये है वहीं अभी तक आग लगने के कारण का पता नहीं चल पाया अधिकारियों ने बताया कि फिलहाल मरीजों को दूसरे अस्पताल में शिफ्ट करने और अन्य कारियों पर ध्यान दिया जा रहा है